इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुष्प्रभाव के लिए जिम्मेदार नहीं हैं। फ्लेक्सोन एमआर टैबलेट को अकेले या किसी अन्य दवा के साथ लेने की सलाह दी जा सकती है। इसे भोजन के साथ लिया जाना चाहिए। यह आपको पेट की गड़बड़ी से बचाएगा। इसे हर हाल में डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लिया जाना चाहिए। डॉक्टर द्वारा बताए गए डोज से अधिक मात्रा में या अधिक समय के लिए इसका इस्तेमाल न करें। इस दवा के उपयोग से मिचली आना, अपच, पेट में दर्द, कमजोरी, चक्कर आना और नींद आना जैसे कुछ सामान्य साइड इफेक्ट हो सकते हैं। अगर आपको ऐसे किसी भी साइड इफेक्ट का अनुभव होता है जो समय के साथ ठीक नहीं हो रहा है या और अधिक बिगड़ रहा है, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। आपका डॉक्टर उन्हें कम करने के या उनकी रोकथाम के तरीकों से आपकी मदद कर सकता है। हो सकता है यह दवा हर किसी के लिए उचित ना हो। इसे लेने से पहले अगर आपको कोई मेडिकल कंडीशन या डिसऑर्डर है तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। अपने डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी बता दें जिन्हें आप ले रहे हैं। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को इस दवा का इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टरों से परामर्श करना चाहिए। फ्लेक्सोन एमआर टैबलेट के लाभ। मांसपेशियों में ऐंठन के कारण दर्द का इलाज। फ्लेक्सोन एमआर टैबलेट कई दवाओं से मिलकर बना है जिसका इस्तेमाल मांसपेशियों को प्रभावित करने वाली समस्याओं जैसे दर्द और सूजन से राहत देने के लिए किया जाता है। इसके अलावा यह मांसपेशियों की अकड़न या ऐंठन से असरदार ढंग से राहत देता है, जिससे मांसपेशियों की मूवमेंट में सुधार होता है। यह मस्तिष्क में कुछ ऐसे रसायनों को ब्लॉक करती है जिनसे दर्द और बुखार उत्पन्न होते हैं। अधिकतम लाभ पाने के लिए डॉक्टर की सलाह के अनुसार फ्लेक्सोन एमआर टैबलेट लें। जरूरत से ज़्यादा खुराक या लंबे समय तक इसका सेवन न करें क्योंकि यह खतरनाक हो सकता है। आमतौर पर आपको सबसे कम पावर वाली डोज लेनी चाहिए जो थोड़े समय के लिए सही ढंग से असर करे। यह आपको रोजमर्रा के कामों को आसानी से करने में और एक बेहतर जीवन जीने में मदद करेगा। फ्लेक्सोन एमआर टैबलेट के साइड इफेक्ट। इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की जरूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। फ्लेक्सोन एमआर के सामान्य साइड इफेक्ट। मिचली आना, अपच, पेट में दर्द, कमजोरी, चक्कर आना, नींद आना, सीने में जलन। फ्लेक्सोन एमआर टैबलेट का इस्तेमाल कैसे करें? इस दवा की खुराक और अनुपान की अवधि के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। इसे साबुत निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। फ्लेक्सोन एमआर टैबलेट को भोजन के साथ लेना बेहतर होता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।